Hello ji, good evening all of you. तो कैसे हो आप सब लोग? सॉरी बच्चों, एक्चुअल में कुछ अच्छा मैं बता देती हूँ कि मैं क्या ना स्पेशल बीएड कर रही हूँ, तो एक से सात के बीच में कुछ प्रैक्टिकल वगैरह पता नहीं क्या सिस्टम है वहाँ का, तो उसकी वजह से क्या है मैं थोड़ा बिजी हो पा हो रही हूँ, मुझे वहाँ रेगुलर जाना सा पड़ रहा है, तो मैं टाइम से पहुँच नहीं पाती हूँ, तो इस वजह से थोड़ा ये एक से सात के बीच में थोड़ी परेशानियाँ हैं। और मैं कोशिश कर रही हूँ जैसे जैसे मुझे टाइम मिलता है आपके लिए क्लासेस रिकॉर्ड करके आपको डलवाऊँ, जिससे कंसिस्टेंसी तो कम से कम रेगुलरिटी बनी रहे हमारी। बट ट्राई करना कि आप एक से सात के बीच में थोड़ा सा कोऑपरेट करने की कोशिश करना बच्चा, उसके बाद तो हम रेगुलर सेशंस अटेंड करेंगे। I mean I will promise आप लोगों को कि मैं अब संडे की भी छुट्टी नहीं लूँगी इस मंथ, क्योंकि एक से सात के बीच में हमारी काफ़ी थोड़ा ऐसा हो जाएगा, एक रेगुलरिटी नहीं बन पाएगी। तो I will try कि मैं आप फिर आपकी संडे संडे को भी क्लासेस ले लूँ, बट ट्राई करना थोड़ा कोऑपरेट करने की। एंड मेरे से जितना पॉसिबल हो पाएगा मैं उतना आपको क्लासेस अवेलेबल, क्योंकि मेरा मोटो है कि रेगुलरिटी बनी रहे, चाहे रिकॉर्डेड फॉर्म में जाए चाहे आप लोगों का लाइव जाए, बस क्लास आपके पास पहुंचनी चाहिए। तो आज हम लोग जो है एक सीरीज स्टार्ट की है आप लोगों के लिए मैंने western political thinkers की, और western political thinkers को हम कितने बहुत दिनों से ऑलरेडी पढ़ ही रहे थे उसको, और हम लोगों ने डिटेल से पढ़ रहे थे, बट अब हम western political thinkers को PYQ's के थ्रू करने वाले हैं। मतलब सारे थिंकर्स को अब हम लोग पढ़ने वाले हैं PYQ's के थ्रू बिल्कुल डिटेल में, कि एक एक की जो है वो बाल की खाल हमें निकाल देनी है। तो बस आप रेगुलर बस सेशन अटेंड करते रहिएगा जी। और आप लोगों को यदि आ, मेरे साथ पढ़ना है तो डेली पढ़ सकते हो। और मेरा नाम प्रीति शर्मा है, मैं पेपर वन और पेपर टू दोनों ही पढ़ाती हूँ। पेपर वन मेरा सुबह ग्यारह बजे यूट्यूब पर होता है और पेपर टू जो है वो मेरा आप लोगों को शाम को छः बजे होता है, मंडे टू सैटरडे रेगुलर वैसे। और यदि आप लोगों को पेड में भी पेपर वन पढ़ना है और पेपर टू भी पढ़ना है तो आप लोग कोर्स ज्वाइन कर सकते हो पेड में भी, और वहाँ पर आपको बहुत डिटेल तरीके से political science पढ़ाई जा रही है। दो यूनिट आपकी वहाँ कंप्लीट हो चुकी है political science की, तीसरी यूनिट बस कंप्लीट चल रही है। तो और साथ में आपको हैंडबुक भी मिलेगी, टेस्ट सीरीज भी मिलेगी। तो यदि आप लोगों को और यदि पर्टिकुलर से पॉलिटिकल पढ़ना है तो भी आप जुड़ सकते हो। तो बहुत ही फाउंडेशन वहाँ पर बैच चल रहा है, बहुत तो इंपॉर्टेंट आपका बैच चल रहा है, तो यदि आप ज्वाइन करना चाहते हो तो ज्वाइन कर सकते हो। तो now start our session, our class, ठीक है। चलिए, तो बिल्कुल सिंसियर होके पढ़ना है। और देखो एक चीज़ ध्यान में रखना कि ये जो सीरीज़ है, मैंने एक पहले सीरीज़ चलाई थी आपको पॉलिटिकल थ्योरी की, यदि आपने वो सीरीज़ नहीं देखी है तो पॉलिटिकल थ्योरी वाली सीरीज़ जरूर देखना, उसमें भी मैंने आपको पॉलिटिकल थ्योरी के PYQ's करवाए हुए हैं।
ठीक है। और ये सीरीज है आपकी Western Thinkers की सीरीज। Western Thinkers के हन-, 200 के समथिंग क्वेश्चंस हैं जिन्हें मैं कवर करवाऊंगी आपको इस यूट्यूब चैनल पर। जैसे ही Western Thinkers कवर हो जाएंगे तुरंत मैं आपको इंडियन थिंकर्स, मतलब एक एक यूनिट को हम इसी तरह से कवर करने वाले हैं। तो रेगुलरिटी के साथ जुड़े रहना है और क्लास को शेयर करना है। साथ ही साथ देखो, मैंने आपको हमेशा बताती हूँ कि PYQs का रोल सिलेक्शन में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और सिलेक्शन में जो इसका रोल होता है उसमें मैंने ये भी सारी चीज़ें आपको बताई है कि जो भी बच्चा PYQs को अच्छे से एनालिसिस करके चला जाता है, एनालाइ मतलब PYQs करने का मतलब ये नहीं है कि भाई क्वेश्चन पढ़ लिया उसका आंसर देख लिया और बस खत्म, नहीं, मतलब क्वेश्चंस को इस तरह से पढ़े कि उसका एक एक शब्द से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन उसके आसपास के बनते हैं वो आपको याद में होने चाहिए। उन्हें कहते हैं रियल PYQs एनालिसिस करना, ठीक है। तो इस तरह से यदि आप PYQs को एनालिसिस करोगे तो ये मैं एश्योर हूँ कि यदि आप इसी तरीके से करोगे पेपर वन और पेपर टू में तो आपका नेट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि नेट में PYQs का रोल हमारा बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो इसी वजह से आपसे कह रही हूँ this series is gonna to be very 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 useful. तो पहला क्वेश्चन है आप सब लोगों के लिए कि न्याय सामाजिक संस्थाओं का प्रथम सद्गुण है। क्वेश्चन सारे आपको याद होने चाहिए, मेमोराइज होने हो जाने चाहिए, इसी उद्देश्य से बस आपको ये PYQ सीरीज में लेकर आई हूँ। तो ये स्टेटमेंट जो है आपने पढ़ लिया होगा <laughs> इतनी देर से, तो इसका आपका आंसर होगा जॉन रॉस। क्वेश्चन क्या पूछा है कि न्याय जो है वो सामाजिक संस्थाओं का प्रथम सद्गुण है। देखिए जॉन रॉस जो है इनके बारे में हम डिस्कशन करते हैं। जॉन रॉस ने, जॉन रॉस को हम क्या मानते हैं, समतावादी विचारक भी मानते हैं। जॉन रॉस को मानते भी क्या है ही है ये। इन्होंने अपनी एक पुस्तक लिखी थी थ्योरी ऑफ जस्टिस, ठीक है। कौन सी पुस्तक लिखी थी? थ्योरी ऑफ जस्टिस इनके द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी। इस पुस्तक के अंतर्गत इन्होंने अपने न्याय का सामाजिक समझौतावादी सिद्धांत प्रस्तुत किया था। हालांकि हम सामाजिक समझौतावादी विचारक पढ़ते हैं, कौन से विचारक पढ़ते हैं? सामाजिक समझौतावादी विचारक पढ़ते हैं। तो देखो आपसे यहाँ दो चीजें हैं, दो से तीन क्वेश्चंस आपके यहाँ पे बन सकते हैं। आपसे कोई पूछे सोशल कॉन्ट्रैक्ट थिंकर कौन कौन से हैं, तो देखो हमारे ये जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थिंकर्स हैं आपके हॉब्स, लॉक, रूसो, जो तीनों मोस्टली इसी वजह से जाने जाते हैं, है ना, सोशल कॉन्ट्रैक्ट की वजह से। तो इन्होंने इस सोशल कॉन्ट्रैक्ट के माध्यम से राज्य की स्थापना की थी। किसकी स्थापना की थी? राज्य की स्थापना की थी। और आप इसमें कौटिल्य का नाम भी लेके आ सकते हो, ये भी सोशल कॉन्ट्रैक्ट के फेवर में है, ठीक है। इन्होंने क्या है, राज्य की स्थापना की थी समझौते के माध्यम से। लेकिन आपकी जॉन रॉस जो है इन्होंने सामाजिक समझौते के माध्यम से न्याय की स्थापना की थी। किसकी स्थापना की थी? न्याय की स्थापना की थी। तो क्वेश्चन आपका कैसे भी पूछा जा सकता है। अब चीज आती है कि जॉन रॉस ने अपनी पुस्तक थ्योरी ऑफ जस्टिस लिखी थी 1971 में।
ये पुस्तक लिखी थी कि अमेरिका जो है उसमें उस वक्त निर्जातीय संघर्ष चल रहा था। निर्जातीय संघर्ष का मतलब होता है काले गोरों के बीच में संघर्ष चल रहा था, गोरे अपने काले अपने अधिकार प्राप्त करना चाहते थे, मताधिकार प्राप्त करना चाहते थे, मतलब अपने अधिकारों के लिए वहां पे संघर्ष चल रहा था। तो इस निर्जातीय संघर्ष को दूर करने के लिए इसने अपनी पुस्तक लिखी थी थ्योरी ऑफ जस्टिस, जिसमें इसने अपना न्याय का सिद्धांत दिया जो लॉक से प्रभावित था और कांट से प्रभावित न्याय का सिद्धांत था। अब इन्होंने कहा, और देखो रोल्स का क्वेश्चन तो अभी दिसंबर 2023 में भी पूछा गया और इवन हर बार पूछा जाता है ये। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्याय सामाजिक संस्थाओं का प्रथम सद्गुण है, तो ये स्टेटमेंट आपसे किसके द्वारा बोला गया था? आप लोगों का जॉन रॉल्स के द्वारा ही बोला गया था, ठीक है। किसके द्वारा बोला गया था? जॉन रॉल्स के द्वारा बोला गया था, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का, बताइए कि राजनीति रक्तपात रहित युद्ध है और युद्ध रक्तपात युक्त राजनीति है, यह कथन किसका है? बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है और न जाने कितनी बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि राजनीति जो है ना वो एक रक्तपात रहित युद्ध है, मतलब राजनीति एक युद्ध है पर ये माइंड वॉर है। इसका जो ये जो वर्ड है ना, ये इसे यहाँ से लेके यहाँ तक का जो वर्ड है ये माइंड वॉर को प्रेजेंट कर रहा है कि पॉलिटिक्स जो है ना एक माइंड वॉर है, मतलब एक माइंड गेम है इसमें, ठीक है। तो ये क्योंकि जब रक्त नहीं हो रहा है तो दैट मीन माइंड का ही काम चल रहा है। जो हमारा कोल्ड वर्ल्ड वॉर था, कौन सा युद्ध था? कोल्ड वर्ल्ड वॉर था। ये कोल्ड वर्ल्ड वॉर कैसा था? रक्तपात रहित युद्ध था। कैसा युद्ध था? रक्तपात रहित युद्ध ही था, क्योंकि यहाँ पर आपका यूएसएसआर था और एक तरफ कौन था? आपका यूएसए था। ये दोनों जो है वो डायरेक्ट युद्ध के मैदान में तो नहीं लड़े, पर इनके अंदर वैचारिक क्रांति रही, मनमुटाव रहा। तो राजनीति जो है वो एक माइंड वॉर है, माइंड जो है रक्तपात रहित युद्ध है और युद्ध रक्तपात युक्त रक्तपात युक्त राजनीति है, ठीक है। और इसका मतलब ये है कि जो युद्ध होते हैं ना, उन युद्धों के पीछे किसका काम होता है? पॉलिटिक्स का काम होता है। जैसे मैं आपको बताऊं कि जो आपका फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ 1914 से लेके 1918, और जो सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ, ठीक है, 1900 लेके उनतालीस से लेके 1945। चलो आपको यदि वर्ल्ड का प्रोस्पेक्टस याद नहीं तो आप लोगों को इंडिया का प्रोस्पेक्टस तो याद होगा ही होगा कि 1971 में जो बांग्लादेश भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ, ठीक है, किसका युद्ध हुआ? भारत पाकिस्तान का युद्ध था। ये युद्ध राजनीति का ही खेल था पूरा। कैसा था? राजनीति का। सुनो इसके पीछे रीजन क्या था। यदि आप लोगों ने इसके पीछे यदि आपने ट्वेल्थ क्लास में एक बुक आती है, एनसीईआरटी की बुक चलती है ट्वेल्थ क्लास में, ट्वेल्थ में इलेवेंथ ट्वेल्थ की बुक है एनसीईआरटी की, जिसमें भारत से रिलेटेड वो किताब है, उसमें इस चैप्टर को बहुत अच्छे से बताया गया है कि इंदिरा गांधी जी की सरकार थी उस वक्त, और इंदिरा गांधी जी जो है वो अपना प्रभाव बना के रखना चाहती थी लोगों के बीच में, अपने आप को एक पावरफुल महिला के रूप में रिप्रेजेंट करना चाहती थी, वो प्रेजेंट करना चाहती थी। तो आपको पता है कि देखो पाकिस्तान जब इंडिया से फ्री हुआ था 1947 में, तो पाकिस्तान के दो भाग थे, एक तो था आपका पश्चिमी पाकिस्तान जो आज का पाकिस्तान है, और एक था पूर्वी पाकिस्तान जो कि आपका आज का बांग्लादेश है। तो पूर्वी पाकिस्तान के साथ पश्चिमी पाकिस्तान के लोग अच्छे से बिहेव नहीं करते थे, है ना। तो यहाँ के लोगों ने क्या है अपने अधिकारों के लिए मांगे करना शुरू किया, और शेख मुजीबुर रहमान थे, इन शेख मुजीबुर रहमान के नेतृत्व में यहाँ पर जो है स्वतंत्रता के लिए लड़ाई हुई। इंदिरा गांधी जी ने चला के हस्तक्षेप किया, उनका उद्देश्य ही था, मतलब यदि वो नहीं भी चाहती ना तो इन्वॉल्व नहीं हो सकती, ऐसा नहीं था कि भाई उन्हें इन्वॉल्व भी होना पड़ता, उनके पास चारा नहीं था। उन्होंने इस युद्ध में भाग लिया, दुनिया में अपने आप को दिखाने के लिए, भारत की शक्ति को बताने के लिए, पाकिस्तान को समझा सबक सिखाने के लिए, सब कुछ मान सकते हो आप सब लोग। तो ये जो बांग्लादेश का पीछे जो युद्ध हुआ जिसमें बांग्लादेश को फ्री किया गया, स्वतंत्र देश बनाया गया, इसके पीछे पूरी की पूरी राजनीति थी जिसमें भारत इन्वॉल्व हुआ था। ठीक है, समझ में आया? ये स्टेटमेंट आपको समझाया है बहुत अच्छे से, मैंने कोशिश की है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट आपका किसके द्वारा बोला गया है? माओ से तुंग के, यार किसके द्वारा बोला गया? माओ से तुंग के द्वारा बोला गया था। अर्थात इन्होंने जो है ना एक निरंतर क्रांति जो होती है ना, स्थायी क्रांति, उसके बारे में भी माओ के द्वारा बोला गया था। किसके द्वारा बोला गया था? माओ के द्वारा बोला गया था। ठीक है, तो इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया, ये बहुत फेमस स्टेटमेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो राजनीति रक्तपात रहित युद्ध है और युद्ध रक्तपात युक्त राजनीति है। क्लियर यहाँ तक का? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कशन कर लेते हैं। आ जाओ जी, निम्नलिखित में से किसने कहा कि इंग्लैंड केवल चुनावों के दौरान लोकतांत्रिक होता है? I will, मैं सोच रही हूँ कि क्यों ना मैं आप लोगों के लिए एक एनसीईआरटी सीरीज लेकर आऊं, ज्यादा लंबी नहीं पर छोटी ही लेकर आऊं। मैं इस पर वर्क करती हूँ थोड़ा, I will think about this, थोड़ा वर्क करती हूँ इस पर। एक्चुअली में याद तो मुझे है पर उसके लिए आपको नोट्स बनाने पड़ेंगे मुझे आपके लिए। मैं अब स्टार्ट कर दूंगी, ये एक से सात के बीच में मैं थोड़ा बिजी हूँ मेरी बीएड की वजह से। जैसे ही मैं इससे फ्री होंगी मैं नोट्स बनाऊंगी और फिर मैं आपके लिए एनसीईआरटी के मैराथन लेकर आऊंगी, क्योंकि मुझे लगता है आपको इसकी ज़रूरत है।
क्योंकि ये क्लियर होने के बाद आप political science का जो फोबिया है ना, फीवर, वो दूर हो जाएगा आपका। चलो प्लान करती हूँ, है ना। तो बताइए निम्नलिखित में से किसने कहा कि इंग्लैंड केवल चुनावों के दौरान लोकतांत्रिक होता है? ठीक है, क्या है कि इंग्लैंड जो है ना वो केवल चुनावों के दौरान लोकतांत्रिक होता है, ऐसा किसके द्वारा कहा गया था? तो ऐसा बोला गया था आप लोगों के रूसो जी के द्वारा। देखो रूसो जी जो हैं आप लोगों के, आ, आपको बहुत अच्छे से पता है कि हमारे रूसो जी कौन हैं, सामाजिक समझौतावादी विचारक हैं। इनका जो जन्म है वो स्विट्जरलैंड में हुआ था। कब हुआ था? स्विट्जरलैंड में हुआ था। और स्विट्जरलैंड के आइजर जो है वहां पर इनका जन्म हुआ। और रूसो का पूरा जीवन ये मान लीजिए भटकते भटकते न जाने कहाँ से, है ना, तो बस उसी में ही इनका जीवन निकला। इन्होंने सामाजिक समझौतावादी जो विचारक हैं, इन्होंने सामान्य इच्छा का सिद्धांत भी जो है वो दिया और राज्य की स्थापना की। ठीक है, अब बात आती है, इन्होंने कहा कि इंग्लैंड जो है मतलब रूसो जो है वो प्रत्यक्ष चुनाव का समर्थन करते हैं। किसका समर्थन करते हैं? प्रत्यक्ष चुनाव जो है उसका समर्थन करते हैं। इस आधार पर इन्होंने बोला, क्योंकि देखो इन्होंने बोला कि इंग्लैंड जो है ना वो सिर्फ हमें लोकतांत्रिक लगता है चुनावों में, क्योंकि आपको पता है इंग्लैंड में राजतंत्रात्मक शासन व्यवस्था पाई जाती है। कौन सी शासन व्यवस्था है? राजतंत्र, क्योंकि वहां पर आज भी राजा है और ये राजा भी कैसा आधार पर है? वंशानुगत आधार पर है। दूसरी दूसरा दूसरा सिस्टम और है कि इंग्लैंड में जो है ना वो अलिखित संविधान पाया जाता है। यहाँ पर किसी संविधान सभा के द्वारा मिलकर के संविधान नहीं बनाया गया। ठीक है, और यहाँ पर फिर नियम कैसे चलता है, यहाँ की शासन व्यवस्था कैसे चलती है, तो यहाँ पर जो नियम है, यहाँ पर जो परंपराएं हैं इंग्लैंड की, है ना, यहाँ की जो रीति रिवाज है के माध्यम से जो है यहाँ पर क्या चलता है, शासन व्यवस्था चलती है। कहाँ की? इंग्लैंड की। ठीक है, क्लियर। और इंग्लैंड में एक सदन है लॉर्ड सभा, इसका जो रोल है वो ज्यादा है, है ना, बजाय ये उच्च सदन है इंग्लैंड की संसद का, और एक होता है यहाँ का निम्न सदन। तो यहाँ पर जो ये उच्च सदन जो है ना उसका रोल ज्यादा है बजाय निम्न सदन का। तो ये सारे सारे फैक्टर्स हैं, इन आधारों पर हम कह सकते हैं कि भाई इलेक्शंस के थ्रू ही हमें पता चलता है कि इंग्लैंड जो है ना वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, अदरवाइज जो है वो हमें समझ में ही नहीं आता ये तो। ठीक है, क्लियर हो गया। तो देखो आपके क्या है ना कि एक एक क्वेश्चन से हमारी बहुत सारी चीजें कवर हो रही है यहाँ, है ना। आईआरबी पे भी पहुंच जाते हैं हम, कभी कंपैरेटिव पॉलिटिक्स पे भी पहुंच जाते हैं, कभी कॉन्स्टिट्यूशंस पे भी हम पहुंच जाते हैं। तो इस तरह से हम पढ़ने वाले हैं। तो बहुत इसे हम कहते हैं real analysis of the question, कि क्वेश्चन की बाल की खाल निकालना।
आ जाओ। नेक्स्ट है आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन हॉब्स के संदर्भ दर्शन से संबंधित है। अब यहाँ पे हॉब्स आ गया है। अब मतलब क्या होता है कि आप जब क्वेश्चंस करो, एक रियल स्टूडेंट कौन सा होता है पता है, जो प्रैक्टिस सेशंस लगाता है, जो मॉक लगाता है, कि क्वेश्चन में पढ़ते ही उस क्वेश्चन से रिलेटेड सारी चीजें माइंड में आ जाना। जैसे हॉब्स पढ़ा तो हॉब्स के सारे विचारे आपके यदि माइंड में आ गए, that mean आपने रियल पढ़ाई की है, ठीक है। उसी पढ़ाई को हम अच्छे से मानते हैं। अब ऐसा है कि भाई हॉब्स पढ़ा और आपको ऑप्शंस पढ़ने की जरूरत पड़ रही है, मेरा मतलब ये होता है कि आपकी रियल पढ़ाई को आप किस तरह से एनालिसिस करते हो कि आपने ये पढ़ा, आपके माइंड में हॉब्स से रिलेटेड सारे थॉट्स आ गए, that mean आप पढ़ रहे हो और आपको समझ में आ रहा है और आपको याद हो रहा है। लेकिन आपने हॉब्स पढ़ा और आपको समझ में नहीं आया है, समझ में आया, आपको कुछ भी समझ में नहीं आया, आपके माइंड ब्लैंक हो चुका है, that mean आपको वो टॉपिक याद नहीं है, आपको दोबारा उस पर काम करने की जरूरत है। तो हॉब्स के दर्शन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है, तो सोचो, विचार करो और फिर मैं इसका आंसर देती हूँ। आ जाइए, देखो क्वेश्चन पूछा गया है हॉब्स का। हॉब्स आपको पता है कौन से हैं, सामाजिक समझौतावादी विचारक। चलो इनको पढ़ाने से पहले ऑप्शंस पढ़ते हैं। हॉब्स के दर्शन से संबंधित है कि मानवीय इच्छा में कुछ भी आध्यात्मिक या, या इंद्रियातीत का समावेश नहीं होता है। कतई सही बात है, क्यों कहा वो भी बताऊंगी। मन की स्थायी प्रशांति, जीवन स्वयं में गति है, यह भी सही है, है ना। महानतम शुभ अस्तित्वमान है, ऐसा कुछ उन्होंने नहीं कहा। अब सुनो, हॉब्स का जो जन्म हुआ वो हुआ था आप लोगों के इंग्लैंड में। जब हॉब्स का जन्म इंग्लैंड में हुआ उस वक्त दो घटनाएं इंग्लैंड में चल रही थी। एक तो इंग्लैंड में गृह युद्ध चल रहा था और एक तरफ इंग्लैंड जो है वो बाह्य युद्ध से जूझ रहा था। दोनों ही स्थितियां थी और इसी वजह से चारों तरफ यदि हम देखें इंग्लैंड में भय का माहौल बना हुआ था, तनाव का माहौल बना हुआ था। और इसीलिए हॉब्स ने एक स्टेटमेंट भी जारी किया, इन्होंने एक बात भी बोली थी कि मेरी माँ ने एक साथ दो संतानों को जन्म दिया, एक तो मुझे और भय को, ठीक है। मतलब इन्होंने और इन्होंने चारों तरफ अशांति का ही माहौल देखा, इसी पर आधारित इन्होंने अपना समझौता सिद्धांत प्रस्तावित किया और इसीलिए इन्होंने जो है ना वो आत्मरक्षा का अधिकार दिया है, इसलिए इन्होंने भागने का अधिकार भी दिया है कि भाई आपको अपनी रक्षा के लिए यदि भागना भी पड़ता है ना कहीं से, भाग जाओ, ठीक है। तो बस वही है, इन्होंने कहा कि मानवीय इच्छा में ये आध्यात्मिक या इंद्रियातीत जैसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि मानव जो है वो बहुत ही ज्यादा स्वार्थी प्राणी है।
अनैतिक प्राणी है, असामाजिक प्राणी है, ठीक है, जो सिर्फ खुद के लिए सोचता है, ऐसा किसके द्वारा कहा गया था? हॉब्स के द्वारा कहा गया था, ठीक है। उसके बाद है जीवन जो है वो अपने आप में गति कर रहा है, एक फ्लो है उसका जो चलता रहता है, आपकी वजह से या मेरी वजह से ये रुकता नहीं है, ठीक है, क्लियर। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं अब, आ जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कार्ल मार्क्स का क्वेश्चन है। कार्ल मार्क्स का क्वेश्चन क्या है, क्या कहा है? असर्शन एंड रीजन का, असर्शन का क्वेश्चन है आपके। और इस टाइप के आपको पता है political science में मोस्टली फोर टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं? फोर टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एक तो आते हैं आप लोगों के असर्शन के क्वेश्चंस या असर्शन और रीजन के क्वेश्चन, मतलब कथन कारण के क्वेश्चन। एक आते हैं आप लोगों के मैचिंग वाले क्वेश्चंस, और इन मैचिंग वालों में तो मोस्टली आप लोगों के बुक्स से रिलेटेड क्वेश्चन सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। एक आते हैं आपके political science में पैसेजेस वाले क्वेश्चंस। पैसेज का मतलब होता है आप लोगों का ये फिलिंग इन वो अनसीन पैसेज या हम कॉम्प्रीहेंशन कह सकते हैं। इसके अलावा हमारा जो political science के अंतर्गत जो हमारे क्वेश्चंस आते हैं, इनमें मैचिंग के क्वेश्चंस और पैसेज के क्वेश्चंस के अलावा मल्टीपल ऑप्शंस के क्वेश्चंस भी आते हैं। कैसे आते हैं? मल्टीपल ऑप्शंस की ए या बी होगा या बी या सी का होगा, तो जो हमें क्या करता है, बहुत ज्यादा डिस्टर्ब करता है। अब इन क्वेश्चंस को हम क्या कर सकते हैं, जब हम प्रैक्टिस सेशंस लगाएंगे तभी हम इनको कर पाएंगे, विदाउट, विदाउट प्रैक्टिस सेशन इनका कुछ भी मतलब नहीं है, है ना। सुनो, तो आपको प्रैक्टिस करनी होगी इन सब चीजों के लिए, और इन इसके लिए भी सबसे ये बहुत प्रैक्टिस मांगता है, ये भी आपका बहुत प्रैक्टिस माँगता है। हालांकि मैचिंग वाले क्वेश्चंस में तो यदि आपको फैक्ट याद है बहुत हद तक तो काम चल जाता है, बट ये दोनों तो प्रैक्टिस सबसे ज्यादा मांगते हैं। तो चलो, क्वेश्चन है आप लोगों का कि कार्ल मार्क्स ने अपना स्नातकोत्तर शोध प्रबंध हीगल पर लिखा था। साम्यवाद हो गए नहीं है, हीगल है। साम्यवादी समाज में किसी के भी पास कार्यकलापों का कोई एक विशिष्ट क्षेत्र नहीं होता है। बताइए जी, इसका आंसर क्या होगा?
तो देखो जी, इसका आपका आंसर होगा फोर। क्या होगा? फोर होगा। कैसे होगा, इसके पीछे रीजन है, सुन लीजिए। क्या है कि कार्ल मार्क्स, आपको पता है कौन है हमारे ये कार्ल मार्क्स? तो भैया बहुत ही इन्होंने द्वंद्वात्मक भौतिकतावाद सिद्धांत दिया है ना, इतिहास की ऐतिहासिक आर्थिक व्याख्या इनके द्वारा की गई। इन्होंने जो है वो श्रम का सिद्धांत भी इनके द्वारा जो है वो दिया गया, जो काफी फेमस है। इन्होंने साम्यवाद की स्थापना के बारे में बोला है ना, तो इन्होंने क्रांति के लिए बोला। तो कार्ल मार्क्स तो बहुत फेमस है, इनके बारे में बताना भी चाहे तो स्टार्ट नहीं होगा। तो इन्होंने अपना स्नातकोत्तर शोध प्रबंध हीगल पर लिखा, तो ऐसा नहीं है। साम्यवादी, ठीक है, साम्यवादी समाज में किसी के भी पास कार्यकलापों का कोई एक विशिष्ट क्षेत्र नहीं होता है। अर्थात यहाँ पर जो है वो लोग क्या करते हैं, अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए कार्य करते हैं। मतलब आवश्यकताओं के लिए जो मतलब जो जितनी जिसको आवश्यकता है उसके हिसाब से वो क्या है उनको चीजें मिलेगी और संसाधन जो है वो मिलेगी। अर्थात एक ऐसा है जहां पर जो है वो कोई भी है ना वर्ग नहीं है, है ना, जहां पर कोई राज्य नहीं है, जहां पर किसी की कोई संपत्ति नहीं है, है ना, सब अपनी न्यूनतम आवश्यकताओं की प्राप्ति के लिए ही क्या करेंगे, कार्य करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का question number one, sorry question number six. इसमें सूची एक दी हुई है और सूची दो दी हुई है, आपको मैच करना है। जैसा मैंने अभी आपको बताया था कि मैचिंग वाले क्वेश्चंस जो आते हैं इनमें दिमाग लगाना होता है, बट इनमें मेनली जो चीज होती है वो मोस्टली फैक्ट्स वाले क्वेश्चंस आते हैं। या तो किसी का सिद्धांत दे दिया जाएगा, किसी का विचार दे दिया जाएगा, या फिर ये मान लीजिए बुक्स दे दी जाएंगी। यदि आप दिसंबर दो हजार तेईस का पेपर उठाकर देखें तो हमें बुक्स वाले क्वेश्चंस बहुत ज्यादा देखने को मिले थे। ठीक है, तो बहुत अच्छे से नीली ऑब्जर्व करके क्वेश्चंस को पढ़ना, क्योंकि तभी जाके चीजें समझ में आती हैं। तो देखो इसका आपका आंसर हो जाना है बी। ठीक है, क्लास को पोज कर लिया करना, क्योंकि रिकॉर्डेड क्लास है तो मैं इसको ज्यादा टाइम नहीं दे सकती, बिना फालतू में क्लास को क्यों बढ़ाऊं, तो आप पोज कर लेना क्वेश्चन को देखने के बाद और फिर ठीक है। इसलिए मैं जो टेन सेकेंड का गैप लगाती हूँ ना, वो पोज करने के लिए कि क्लास को रोक के क्वेश्चन पढ़ लो, फिर मैं जैसे पोज हटाओगे थोड़ी देर बाद ही आंसर मिल जाएगा। तो क्या होता है ना कि संकल्पना एक है, इससे रिलेटेड विचारक दिए हुए हैं। अब क्या है आपका, सुनो, क्वेश्चन है कि आपसे पूछा गया है ये कि वर्ग के रूप में राज्य के बारे में बातें कही है आप लोगों के मैक्स और लेनिन ने, कि भाई जहां पर क्या है कोई वर्ग नहीं होगा, किसी भी प्रकार का कोई वर्ग नहीं होगा, वर्ग विहीन राज्य के बारे में बातें इनके द्वारा ही कही गई है। ठीक है, मार्क्स तो कहता है कि सबसे पहले क्रांति जो है वो कहाँ पर होगी, रूस, मतलब सबसे पहले क्रांति जो है वो औद्योगिकी देशों में होगी, जबकि लेनिन कहता है कि सबसे पहले क्रांति कहाँ पर होगी, रूस में होगी। तो इस आधार पर दोनों में अंतर भी है।
फिर आता आता है आप लोगों का नैतिक जीवन के रूप में राज्य। तो राज्य को एक नैतिक जीवन तो आपने आदर्शवादियों के द्वारा ही कहा गया है, क्योंकि देखो आपको ग्रीन, ग्रीन आदर्शवादी है, हीगल आदर्शवादी है, है ना। तो नैतिक जीवन के रूप में ही क्या है इन्होंने, ठीक है। और रूसो ने भी राज्य को सामान्य इच्छाओं का योग बताया, मतलब आदर्श इच्छाओं का योग बताया है, मतलब परोपकार और कल्याण के लिए बताया है राज्य को। तो ऑब्वियसली नैतिक जीवन के रूप में रूसो, हीगल और ग्रीन ने बोला। शक्ति के रूप में, तो शक्ति के रूप में मैकियावेली ही बताएगा, ये तो हमें पता है, क्योंकि आधुनिक, आधुनिक उसका आधुनिक समय के अंतर्गत ये मान लीजिए जी कि जब मध्यकाल था तो उस मध्यकाल में जब चर्च और राज्य का संघर्ष चल रहा था तो उस चर्च राज्य के संघर्ष में मैकियावेली ने ही पहली बार जो है शक्ति राजनीति की नींव रखी, है ना, और साथ ही साथ जो है राजनीति में से नैतिकता और धर्म को हटा दिया। नैतिकता को हटाकर तो शक्ति राजनीति लेकर आया और धर्म को हटा करके धर्मनिरपेक्ष राज्य की नींव रखी। तो शक्ति के रूप में राज्य को प्रतिनिधित्व कर दिया है मैकियावेली ने, ठीक है। और हॉब्स के द्वारा ही कहा है, जिसने इसे लेवियाथन वर्ड यूज किया है। क्या है? लेवियाथन वर्ड यूज में लिया है, जिसको इसने पूरी राज्य के लिए इस वर्ड का यूज किया है, जिसे इसने संप्रभु शक्तियां सौंप दी है, संप्रभु बना दिया है, ठीक है, जो कि ऐसी संप्रभु शक्तियां जो अदेय है, जो किसी को ट्रांसफर नहीं की जा सकती, है ना। चलिए, न्यूनतम राज्य के बारे में बातें कही गई है हेयक के द्वारा और नियोजक के द्वारा। ये दोनों की दोनों जो है वो कौन है आप लोगों की स्वेच्छा तंत्रवादी विचारक है, ठीक है। स्वेच्छा तंत्रवादी विचारक मतलब नकारात्मक उदारवाद का रिवीजन, मतलब पुनर्स्थापना, ठीक है, एक तरह से वो मान लीजिए पुनरावृत्ति, सॉरी क्या कह सकते हैं, पुनरावृत्ति, है ना। तो हेयक है, नोजिक हो गया, बाल्जर भी इसी के अंतर्गत आ जाएगा, ठीक है, मिल्टन फ्रीडमैन हो गए, ये चारों के चारों आपके स्वेच्छा तंत्रवादी विचारक है, जिसने नकारात्मक उदारवाद को आ, दोबारा जो है वो सर्किल में लाने की कोशिश की थी। तो आपके हेयक है और नोजिक है, इन दोनों के द्वारा क्या है, मिनिमम स्टेट, क्योंकि स्वेच्छा तंत्रवादी है तो स्वेच्छा तंत्रवादी मिनिमम स्टेट का समर्थन करते हैं, या फिर ये मान लीजिए प्रहरी राज्य का समर्थन करते हैं, मतलब जहाँ पे राज्य का काम सिर्फ आंतरिक कानून व्यवस्था बनाए रखना और बाह्य युद्धों से रक्षा करना होता है, ठीक है, आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करना नहीं होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आप लोगों का क्वेश्चन नंबर सेवन। हाँ, तो प्रकाशन वर्ष के अनुसार निम्नलिखित को कालक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए कि holy family, critique of political economy, poverty of philosophy and value price and profit. तो ये बुक आपकी कब कब आई है बताइए।
ठीक है, चलिए तो अब इसका आंसर कर लेते हैं। तो देखो ये होली फैमिली जो बुक है आप लोगों की, ये किसकी है? कार्ल मार्क्स की। ठीक है, किसकी पुस्तक है ये? एक तो कार्ल मार्क्स की और एंजल्स की। ठीक है, एंजल्स जो है वो सहयोगी रहे हैं कार्ल मार्क्स के साथ। ठीक है, तो ये कार्ल मार्क्स की और 1844 जो है ये इनकी बुक है 1844 में, क्रिटिक ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी। ठीक है, ये क्रिटिक ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी ये भी किसकी पुस्तक है आप लोगों की? कार्ल मार्क्स की पुस्तक है, which is also a very most important. अब ये जो बुक है इन लोगों की, ठीक है, ये लिखी गई थी 1859 में। कौन सी? द पॉवर्टी ऑफ फिलोसॉफी, ये पुस्तक भी आपकी कार्ल मार्क्स की है, जो 1840, ये मान लीजिए 49 ही, ठीक है, 1849 मतलब के अंतर्गत जो ये बुक आई, क्लियर। तो उसके आधार पर जो है वो हमारी हो जाएगी, पहले तो हो जाएगी ये 1844 की, फिर आ जाएगी आप लोगों की द पॉवर्टी ऑफ फिलोसॉफी 1849, फिर आ जाएगी आप लोगों की critique of political economy 1859, value price and profit, ये भी जो है वो कार्ल मार्क्स की बहुत फेमस पुस्तक है और ये आई थी आपकी 1865 में। कब आई थी? 1865 में। तो इस आधार पर ये चारों की चारों आपकी कौन सी बुक है? कार्ल मार्क्स की आपकी बुक्स हो जाएंगी। ठीक है, क्लियर हुआ? चलिए चलिए नेक्स्ट बुक है आपकी हीगल। हीगल के अनुसार निरपेक्ष चेतना ईश्वर स्वयं को निम्नलिखित में से किस अनुक्रम में अभिव्यक्त करती है? है ना, जो चेतना होती है ना वो स्वयं को अपने आप में कैसे बताती है, मतलब इसका चेत, चलो पहले ये बताओ, अरे यार, हम्म, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा ए 4 2 1 3। मतलब क्या होगा, सुनिए, तो इसमें क्या होता है कि पहले तो ये अपने आप को सामान्य चेतना के रूप में करती है, उसके बाद उसमें क्या है, अपनी आत्म चेतना आ जाती है। आत्म चेतना के आने के बाद उसमें विवेक आ जाता है और फिर वो आत्म तत्व की क्या करती है, प्राप्ति, मतलब परम सत्य की प्राप्ति कर लेती है। ठीक है, क्लियर। सुन लीजिए, हीगल के अनुसार निरपेक्ष चेतना क्या होते हैं, निरपेक्ष चेतना मतलब ईश्वर जो है वो स्वयं को, ठीक है, ईश्वर स्वयं को निम्नलिखित किस अनुक्रम में अभिव्यक्त करता है? तो सबसे पहले इसके अंतर्गत आती है बच्चों सामान्य चेतना, कि इसमें क्या होता है कि पहले सामान्य एक आदमी के अंतर्गत एक नॉर्मल चेतना आएगी, फिर उसके बाद उसमें आत, अपने आप को बारे में समझेगा, विवेक आएगा और लास्ट में जाके वो आत्म परम सत्य के बारे में जो है वो ज्ञान प्राप्त कर पाएगा। तो देखो ये आज के लिए हमारे यही इतना ही, ठीक है। फिर हमारी नेक्स्ट क्लास होगी, उसमें हम इसको और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो देखिए डेली आप लोगों की मंडे टू सैटरडे ये सेशंस होते हैं। आप लोगों की सुबह ग्यारह बजे यूट्यूब पर पेपर वन की और शाम को छह बजे पेपर टू की क्लास होती है। पेड क्लासेस भी होती हैं, दो बार पेड क्लासेस होती हैं आप लोगों की। पेड क्लास एक तो होती है पौने बारह बजे पेपर वन की होती है, पेपर टू की शाम को सात बजे आपकी पेड क्लास होती है। तो यदि आप लोगों को पेड क्लास ज्वाइन करनी है या यूट्यूब क्लास ज्वाइन करनी है, आप ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ आप लोगों को यदि political science का पूरा कोर्स पढ़ना है, डिटेल में पढ़ना है, तो आप लोग सिक्स फोर नाइन नाइन रुपयों में ये कोर्स भी परचेज कर सकते हो। इसमें आपको हैंडबुक भी मिलेगी और फाउंडेशन के साथ पूरा कोर्स कवर करवाया जाएगा, ठीक है।